हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Diploma के सर्टिफिकेट को कैसे download कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस video में आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने Diploma के सर्टिफिकेट को बहुत ही आसानी से download कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस video में आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए चलिए video को शुरू करते हैं। video को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, अगर आप अपना Diploma का सर्टिफिकेट download करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या LAPTOP का कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर लेना होगा और वहां पे टाइप करना होगा Digilocker. Digilocker सर्च करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं DigiLocker dot G O V dot in, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ चुका। Digilocker पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आया। तो फ्रेंड, अगर आप पहली बार Digilocker ओपन कर रहे हैं तो आपको साइन अप पे क्लिक करके यहाँ पे आपको अपना अकाउंट बना लेना होगा। यहाँ पे अकाउंट बनाने में आपको ज़्यादा कुछ नहीं देना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं आप अपना नाम लिख दीजिएगा जिस तरह से आधार में लिखा है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद मेल है तो मेल, अगर फीमेल है तो फीमेल, उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना होगा और जो एक पिन आपको बनाना होगा सिक्स डिजिट का, तो सिक्योरिटी पिन यहाँ पे बना लीजिएगा और यहाँ पे ईमेल आईडी और आधार नंबर डाल के सबमिट पे क्लिक कर दीजिएगा। तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डाल दीजिएगा। डालने के बाद यहाँ पे आपका अकाउंट बन जाएगा। तो अगर आपका अकाउंट बन गया है तो साइन इन पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो मेरा अकाउंट बन चुका है। अकाउंट बनाने के बाद देख सकते हैं मोबाइल नंबर या आधार नंबर यहाँ पे डाल दीजिएगा। तो यहाँ पे मैं अपना आधार नंबर डाल दे रहा हूँ। उसके बाद ये जो सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन है जो मैंने बनाया है अभी, उसको यहाँ पे डाल करके साइन इन पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल के सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आएगा। देख सकते हैं ओपन हो रहा है और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का आ गया। तो इसको क्लोज मैं कर दे रहा हूँ। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। तो यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं इश्यू डॉक्यूमेंट और सर्च डॉक्यूमेंट। तो सर्च डॉक्यूमेंट पे आपको क्लिक कर देना होगा। सर्च डॉक्यूमेंट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं स्टेट गवर्नमेंट, उसके बाद यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट, यहाँ पे education, banking and insurance, health. तो फ्रेंड सबसे ऊपर वाला स्टेट गवर्नमेंट पे ही आपको जाना होगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं व्यू आल, व्यू आल पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद अगर आप जिस भी स्टेट से होंगे उस स्टेट पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो मैं हूँ उत्तर प्रदेश, तो उत्तर प्रदेश को यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं Diploma certificate यहाँ से चालू हो जा रहा है। देख सकते हैं degree diploma certificate Veer Bahadur Singh Purvanchal university Jaunpur. यहाँ पे जिस भी यूनिवर्सिटी से अगर आप किए हैं तो यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम लिख रहा है, तो आप यहाँ पे उस पर क्लिक कर दीजिएगा। देख सकते हैं यहाँ पे degree diploma certificate university of Lucknow, यहाँ पे देख सकते हैं यूपी राजश्री टंडन ओपन यूनिवर्सिटी प्रयागराज, यहाँ पे सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी कपिल वस्तु यहाँ पे दे रहा है। तो जिस भी यूनिवर्सिटी से आप किए हैं उस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो मान लीजिए आप किसी प्राइवेट कॉलेज से किए हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं नीचे आपको आना होगा और यहाँ पे यूपीबीटी बोर्ड जो होता है तो यूपीबीटी बोर्ड भी है तो उस पर आपको क्लिक करना होगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर डिग्री Diploma marksheet, तो यहाँ पर देख सकते हैं UP technical board of education Uttar Pradesh, तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद आपका जो नाम है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। इनरोलमेंट नंबर यहाँ पे आपको अपना इनरोलमेंट नंबर डाल देना होगा और डेट ऑफ बर्थ जो है वो यहाँ पे डाल दीजिएगा। तो दोनों चीज़ डालने के बाद आपको गेट डॉक्यूमेंट पर आपको क्लिक कर देना होगा। गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे फेच होगा और फेच होने के बाद अगर आपका marksheet रहेगा तो यहाँ पे download हो जाएगा। जब download होगा तो इश्यूड डॉक्यूमेंट में आ जाएगा। वहाँ से आप कभी भी अपने marksheet को बहुत ही आसानी से download कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा और बैक जाते हैं और पी बी टी बोर्ड का एक और दिखा दे रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे। अगर वहाँ से नहीं होता है तो इसको कर लीजिएगा। Diploma certificate, तो UP technical board of education Uttar Pradesh, तो इस पर आपको क्लिक कर देना होगा और यहाँ पे आपको रोल नंबर डाल देना होगा और गेट डॉक्यूमेंट पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पर जो भी आपका रोल नंबर होगा उसको डाल करके गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा फेच करेगा और उसके बाद यहाँ पर आपका जो सर्टिफिकेट है वो यहाँ पे download होकर के आ जाएगा। उसे आप बहुत ही आसानी से सेव भी कर सकते हैं या अगर इश्यूड डॉक्यूमेंट में जब भी चला जाएगा तो आप कभी भी उसको download कर सकते हैं या प्रिंट कर सकते हैं। तो फ्रेंड जब आप अपना marksheet फेच कर लेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर हाई स्कूल और इंटरमीडिएट का हमारा आ चुका है। इसी तरह से आपका Diploma वाला सर्टिफिकेट भी यहाँ पे आ जाएगा और उसे आप कभी भी यहाँ से download कर सकते हैं। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपना जो Diploma का सर्टिफिकेट है वो बहुत ही आसानी से download कर सकते हैं और यहाँ पे सेव करके रख भी सकते हैं। तो फ्रेंड आई होप कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।